जे इन दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल अपना टार्गेट कबर्मेंट जो मैं चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लिजे सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दवा लिजे ताकि आपको हर न्यू नट्पिकेशन आसानी से मिल त सब्सक्राइब कर पाएंगे वह मैं आपको सबसे पहले आपको जाना होगा एफिय्च का लिंक में मिल जाएगा तो इस तरीके का इंटर फेस आपको सामने खुझे आ जाएगा तो सब्सके पहले आपको करना होगा तो डो रोजआइब के लिए आपको ऐमिल नंबर डालना होगा क्टि शब्सक्राहाट आपको फ्रीप marriage के यहां आपको दिखाए दिखाए आपको डालनी के बाद आपको लोग इन कर लिना एंड जैसे लोग इन करेंगे तो आपका लोग पेज जो एक खुल के आ जाएगा तो यहां पर आपको पूछता है एपलिकेंट फ्रस्ट नीम तो आपको यहां पर नीम डाल दिना है और फादर्स डाल दिना है यहाँ पर दिखाए दिखाएगा डिट आफ वर्त वारत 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 में मन्त है यह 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 तरीके से डाल दिना है और आपको नेशनल्टी से लेक्ट कर दिना है नीचे दिया हुआ आपका प्रिजेंट एडरस तो प्रिजेंट एडरस में आपका बलेज, पोस्ट, तैसिल, डेश्टे, गली नमम्र, हाउस नमम्र, यह सारी चीज़ जो है फिल सबसे पहले हाच नम्मर गली नम्मर ब्लेज फॉस्ट इस तरी से डालने है अपको डालना है तेंथ है किस वोड से आपने पास किया है किस एयर में आपने पास किया कितने मंत का कोश ता साइंस है सोजल साइंस है वो सारे सब्जेक्ट यहां पर डाले होंगे परसेंटेज कितना है वह आपको डाल देना है यह आपको नीचे देखाए आपका डिवीजन इसके बाद क्या आपको साइड में दिखाए देगा आपका एड क्वालिफिकेशन करना होगा जैसे आप एडरो कर जाएंगे और भी कोई क्वालिफिकेशन है तो एडरो करेंगे 12 एक इस बोड से किया किस एर में किया कितनी मंत का था सब्जेक्ट कितना परसेंटेज है वो आपको डालना होगा डालने का इसको नीचे का लिए ना है नीचे आपको पूस्ता आपका बर्किंग ए जाता आपका काम में वो आपको डालना है उसे हुथ नोलेज ओवं कम्पीटर नोलेज है आपको यही सोट का नोलेज है आपको फूस्ता था टाइपिंग कि कितनी szpid है हिणी में और आपका इंगलेन में डोनुं में अलग़ औलग दिया हुआ है आपका गुरुफ सी के के लिए यह चाह तीनों चीज़ा को सिर्फ गुरूप सी के लिए दिगन्यों ही आपको यहां पर क्या प्ली राइट वेरिफ रिफाई एज हाव एज पर फर फर्फर्स टुव दा बेस्ट इंस्ट इंस्ट इंकेस हूं इंप्र ताब एक एंप्लोई के थ्रू आप जो आपन इक काम करेंगे उसके तुरूप अपने कोलेज के लिए क्या अच्छा करना चाहिए वह यहां पर आपको डाल देना हुए आपको फूल नेम तो आपको यहां पर अपना दो तूरे प्रेंस डालना हुए जो आपके बार में चानकाई रखते हैं आपका वेरिफिकेशन में क्लियर कर सकते हैं तो यहां पर आपको फूल नेम डाल देना है किस प्रद पर काम करता है वो डाल देना है किस इंस्ट्यूट में करता है मोबाइल नंबर और इमील आइडिया आपको डालना होगा वहीं सेंपोजिशन में आपको दूसरे का डाल देना है and save and continue कर देना है save and continue करेंगा तो आपका next option को लिके आ जाएगा तो यहाँ पर थोड़ी दिर आपको क्या भीट करना होगा उसके बाद यहाँ पर select करना होगा experience of Delhi आप admit तो आपका experience available है तो आप details दे सकते हैं नहीं है तो आपको खाली छोड़ना है यह आपका PhD research publication group यह के लिए कोई experience है कोई जानकारी है तो आप अपना share कर सकते हैं आपका qualification बगएर अवेलबल है तो same position में आपको fill कायना होगा नहीं है आपको देखिए यहाँ पर अगर है अवेलबल है तो आपकी इस्ट्यूर से है आपका experience स्यादी है आप publication है आपको यह सारी चीज़ जो अगर आपके पास अवेलबल है तो आप यहाँ पर अपना दे सकते हैं ठीक है यह सिर्फ आपका क्या है यह आपको fill करना होगा है यहाँ पर fill करना चाहें तो कर सकते हैं अगर आप जो है यहाँ पर PhD research प्रब्लिकेशन ग्रूप यह के लिए आविदन करना चाहते हैं यहाँ पर साइड डिटेल फिल करनी होगी किस इंस्ट्यूट से आपका experience है किस पोस्ट पे कब से कब तक है ठीक है तो यह process आपको करनी होगी documents upload का system आता है next option तो आपको document upload में 10th की mark seat आपका 10th का certificate mark seat 12th की certificate mark seat वहीं graduation की mark seat ठीक है cert degree आपका जो है फिर उसके आपका जो पोस्ट graduation की master degree ठीक है जो जो आपके पास available है तो वो आपको experience है NOC है जो आपके पास available है वो आप upload कर सकते हैं नहीं है तो आपको खाली छोड़ देना है यह आपको आपके पोस्ट से लोग क्या है कि 10th का mark seat है कि certificate नहीं है तो दोनों एक में ही तो एक ही upload कर सकते हैं अलग लगे तो आप अलग अलग वी upload कर सकते हैं उसके आपको नीचे दिखाए देगा आपको किस पोस्ट के लिए आप आविदन करना चाहते है पोस्ट यह आपड़ सेलेक्ट कर सकते हैं तो आप पोस्ट सेलेक्ट करेंगे एंड उसके आपको declaration click करेंगे और event continue पर आपको click कर लेना है तो आप payment के लिए option खुलके आजएगा अलग-लग payment अलग-लग post के लिए करना होगा जितनी post आप select करेंगे उतना ही payment आपके लिए आएगा तो आपके payment करने के बाद आपका application form जो है final हो जाएगा तो आसा करतों आपको वीडियो काफी पसंदाग और आपके लिए काफी helpful रहा होगा ऐसे helpful updates के लिए हमारे चैनल को subscribe करने Thank you for watching अपना Target Government जो